Hello my dear students, very good morning and how are you all. कैसे हैं आप सब? जल्दी से सब लोग लाइव आ जाओ, शुरू करते हैं session. I can see Ram Gaur कैसे हैं बेटा? Good morning, good morning. Rathore कैसे हैं? Good morning. Defence good morning बेटा। Gaurav Ranjan good morning. Harsh Kumar good morning. Mahendra Singh good morning. Prabhavati Pandey good morning. Anjali Singh good morning बेटा, गुड मॉर्निंग। सब लोग जल्दी जल्दी लाइव आ जाओ, शुरू करते हैं आज का सेशन, आपका अपना vocab ladder. और मैं डॉक्टर अमित सिसोदिया आप सबका welcome करता हूं आपके अपने फेवरेट चैनल online benchers पे। So guys, come fast and join us and do share the session as soon as possible so all the students can come here. Come in Divya Srivastava, come in बेटा, कम इन बेटा। जय हिंद सर, how are you बेटा? जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। मैं बहुत बढ़िया हूँ बेटा, जय हिंद। एग्जैक्टली मैं बहुत बढ़िया, बस आप सब बताओ आप कैसे हैं? उज्जवल राजपूत कैसे हैं बेटा? जय हिंद उज्जवल राजपूत, जय हिंद बेटा, जय हिंद। तो सब लोग फटाफट फटाफट लाइव आ जाएं, शुरू करते हैं सेशन। न्यू स्टूडेंट्स भी बहुत हैं सर। हाँ बेटा, न्यू स्टूडेंट्स तो आते ही जाएंगे। आ, सर मुझे पीडीएफ नहीं मिल रहा है। वी एस राठौर, आपको पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे मिलता होगा। टेलीग्राम चैनल पे नहीं मिला बेटा पीडीएफ? I will check, अगर नहीं मिला होगा तो मैं बेटा आज अपडेट कर दूंगा, ठीक है ना, अगर किसी वजह से नहीं मिला है तो। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। Good morning, good morning, good morning. जय हिंद सर, आ, कैसे हैं आप? मैं बहुत बढ़िया हूँ मुकेश कुमार, आप सबका वेट कर रहा था। ब्रेकफास्ट हो गया हर्ष, अब ब्रेकफास्ट शुरू होगा बेटा हमारा। तो आज है हमारा सेशन नंबर 93 बेटा, और वोकैब की बात अमित सर के साथ डेली सुबह 8 बजे, बस ये बात याद रखो। और आपको डेली सुबह 8 बजे वोकैब प्लस रीडिंग एबिलिटी कराई जाती है। तो फटाफट शुरू करते हैं आज का सेशन। गाइज ये है online benchers का अपना Telegram channel, so join the Telegram channel, you can get all the PDFs and updates. यहाँ आपको सारी पीडीएफ्स और अपडेट्स यहाँ मिल जाती हैं। और ये हमारी एप्लीकेशन है, इसे आज ही आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल करें। So you will be the part of this growing family. बेटा आप इस ग्रोइंग फैमिली का पार्ट बन जाएंगे and you can enjoy all the classes, all the batches, whatever exactly you want. Suhani good morning बेटा, गुड मॉर्निंग। और this is the best team, you can see all the teachers, meet all the teachers. बेटे सारे टीचर्स आपको online benchers पे सुबह से शाम तक डेली पढ़ाते हैं, they are providing you the best content. मैं आपको बता दूं, जो बच्चे सीडीएस के लिए हैं बेटा उनके लिए तो 1 बजे से इंग्लिश की सीरीज है, और जो बच्चे सीएचएसएल की तैयारी करें उनके लिए 2 बजे से मैं प्रीवियस ईयर पेपर का एनालिसिस कराता हूं। ओके, तो आप अपने हिसाब से कोई भी सेशन जो आप चाहें उसे ज्वाइन कर सकते हैं। अबाउट मी, मेरा बहुत ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन है। मेरा नाम है डॉक्टर अमित सिसोदिया, पीएचडी किया इंग्लिश लिटरेचर में, 11 साल से ज़्यादा का टीचिंग एक्सपीरियंस है। एग्जाम टॉट बेटा C D S, F CAT, C A P F, ये सब एग्जाम पढ़ा रखे हैं और लाखों स्टूडेंट्स को अभी तक मेंटोर्ड किया है। ये बच्चों आपके लिए जो पॉलिटी की क्लास आ रही है, this one, आ, ये बेटा पूरा का पूरा CHSL वाले बच्चों के लिए है पॉलिटी की क्लास। ये पूरी क्लास बेटा 6 तारीख को होने वाली है, सिक्स ऑफ मार्च को 12 बजे से, और एक ही क्लास में पूरी इंडियन पॉलिटी का सेक्शन खत्म करेंगे कासिफ सर। ऐसे ही बेटा मैथ्स का सेशन लेंगे ताहिर सर। आपका जितना भी आप क्वांटिटिव एप्टीट्यूड है ना, ये सबका सब बेटा सेवन्थ ऑफ मार्च को 3 बजे से शुरू करेंगे ताहिर सर, और पूरा सेक्शन आपका कंप्लीट करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज की बात से बेटा, नेशनल सेफ्टी डे। बेटा आज का दिन दुनिया में यहाँ पे बेटा नेशनल सेफ्टी डे के तरीके से मनाया जाता है। मतलब आज अपना और अपने घर वालों का और अपनी सेफ्टी का पूरा ख्याल रखें। It is called national safety day. Thank you बेटा, बहुत बढ़िया मुकेश, बहुत अच्छे। सी डी एस रिजल्ट कब आएगा सर जी? बेटा सब आ जाएगा जल्दी, soon it will be there, ठीक है, जल्दी आ जाएगा। मार्च चल रहा है, मार्च एंड में देखते हैं, जल्दी ही बेटा पता चल जाएगा। Let's see. आ, ये है हमारा vocabulary and reading booster session बच्चों, और यहाँ से आपको हेल्प मिलती है वर्ड्स को लेके भी और रीडिंग को लेके भी। कोटेशन ऑफ द डे बड़ी सही है बेटा, मजबूत होने में मजा ही तब है जब सारी दुनिया कमजोर करने पर तुली हो। बहुत अच्छे, रियलिटी में राजू देसाई गुड मॉर्निंग। सच में बेटा बहुत अच्छी कोटेशन है, सही बात है ना, जब सब लोग क्रिटिसाइज करते हैं तुमसे ना हो पाएगा, तभी तो मजा आता है कि हम भी करके दिखाएंगे, कुछ भी हो जाए, मतलब हम ही तुम्हें दिखाएंगे कि हम कर सकते हैं, चाहे कोई करे या ना करे। बात एकदम सही है। <laughs> ठीक है बेटा, सुनो बात समझे, है ना रियलिटी कि भाई अगर हर कोई आपको क्रिटिसाइज करता है तुमसे ना होगा तुमसे ना होगा, तो एक मन करता है ना कि हम तुम्हें करके दिखाएंगे कि हमसे ही होगा, किसी से हो या ना हो। तो बिल्कुल सही बात है बेटा कि मजबूत होने में मजा ही तब है जब सारी दुनिया कमजोर करने पे तुली हो, जब सब लोग ये कह रहे हो कि तुमसे ना होगा तब दिखाएंगे करके, ठीक है। बहुत अच्छे, वेल डन बच्चों, बहुत बढ़िया। तो पूरी ताकत से खड़े हो जाओ कि एक बार हम भी करके दिखाएंगे कि तुम कितना भी कह लो तुमसे ना हो पाएगा। भाई मेहनत ही तो करनी पड़ेगी। अरे एक सीधी सी बात है ना, मैंने एक आपको लाइन बताई थी कि एक राइटर की मैं एक बार लाइन पढ़ रहा था, उसने कहा था कि मैं ना चीज़ों को 9 टाइम्स मोर करता था दूसरे पीपल से, क्योंकि मैं ये कभी नहीं सुनना चाहता था कि मैं नहीं कर सकता। तो बात सही है, हम वोकैब पढ़ा रहे हैं, हो सकता है कि किसी को एक क्लास देख के सारे वर्ड्स याद आ जाएं, हो सकता है किसी को 2 बार देखना पड़ता है, हो सकता है किसी को 3 बार देखना पड़ जाए, लेकिन बात है कि हम करके दिखाएंगे, हम बिल्कुल पीछे नहीं हटेंगे, हम आपको शो कर देंगे कि हम भी कर सकते हैं, ठीक है। वेल डन बच्चों, आज मेरे कोटेशन चुरा लिया क्या अशोक शर्मा, ये आप ही की हो सकती है बेटा, ऐसा नहीं है कमेंट सेक्शन से उठा ली होगी, आ जाए, बस आपका नाम नहीं लिखा गया है। <laughs> Vocabulary with editorial and reading comprehension test बेटा, तो आज आपका शुरू होता है टेस्ट। जल्दी से बताएं क्या सीक्वेंस होगी। टेक योर टेस्ट. सेशन को एक बार लाइक और शेयर कर दो। क्लास में बताया था आप में, बिल्कुल बेटा संदीप सेन बहुत अच्छे।
जय हिंद, जय हिंद आशीष शर्मा, सिद्धांत कैसे हैं बेटा? जय हिंद। दिव्या श्रीवास्तव, सच बताएं बेटा <clears throat> इतना प्यार और अफेक्शन आप शो करते हो, बस एक बार मैं चाहता हूं कि कमेंट सेक्शन को और आप फुलफिल कर दें। और मैं अभी कुछ सोच रहा हूं, शायद इस Sunday I will get the time, तब मैं आपको कुछ करके दिखाऊंगा और हम इसको और मजबूत करेंगे सेक्शन को, देखते हैं क्या होगा। Let's see बेटा, बताते हैं। बस इस संडे तक आप रुक जाओ, इस संडे के बाद मैं आपको बताता हूं। अमन कहते हैं D E A C B, D E A C B, बहुत बढ़िया अमन चौहान, क्या बात है। दूसरे नंबर पर रोहित आस का नंबर आया है। Dhananjay D E A C B, well done बच्चों, वेल डन। कल कॉलेज गई थी तो स्टडी नहीं कर पाई, कोई बात नहीं है, बहुत बढ़िया। D E A C B, well done भाई, मजा आ जाता है सुबह सुबह आंसर देख के, सच बता रहा हूं। D E A C B will be the correct sequence, D E C A B लिखा है, D E A C B. Let's see, अभी देखते हैं क्या है राजू देसाई, ठीक है। सच बता रहे हैं बेटा, एकदम मजा आ जाता है कि हम जो मेहनत कर रहे हैं ना वो वसूल हो रही है कि आप सब लोग बेटा आंसर देते हैं। कैसे हैं सौरभ, बहुत बढ़िया बेटा। सीक्वेंस है D E A C B, बिल्कुल सही sequence D E A C B. Raju थोड़ा सा चूक गए आप। स्ट्रिंडेंट क्या होता है बेटा? ग्रेटिंग होता है ना, एक साउंड थी हार्श सी, बुरी सी साउंड बेटा। Made common use cause, made common cause, सब मिलके बना लेते हैं, यूनिटी बन जाती है, यूनाइट कर जाते हैं। क्रीडेंस, क्रेड है यानी कि बिलीफ ही होगा। आउटलैंडिश शो ऑफ करना, स्ट्रेंज है, क्वीर होगा, वेल डन। एंड बेटा वॉसीफेरस वीमेंट होगा, ये कल आपने सौरभ बताया था वर्ड कि इसको सौरभ वीमेंट भी कह सकते हैं ना, the same is well done बच्चों, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, सच बात है, बहुत अच्छे। नेक्स्ट आओ बेटा, नेक्स्ट बताओ। अनसेवरी, टेस्टी नहीं था ना बेटा, क्या आंसर था? अनसेवरी होगा, कोई चीज अच्छी नहीं है, टेस्ट में अच्छी नहीं है, ठीक है। जल्दी से बताएं क्या सीक्वेंस, कौन सी करेक्ट स्पेलिंग है। हाँ बेटा रॉकस साउंड, बिल्कुल सही बात है अशोक शर्मा, बहुत अच्छे। जल्दी से बताएं बेटा करेक्ट स्पेलिंग क्या है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल अनसेवरी बेटा, B is the correct spelling, well done बच्चों। करेक्ट स्पेलिंग क्या है? सही आपने आंसर दिया, B is the correct spelling, well done, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, सही में अच्छी परफॉर्मेंस है। नेक्स्ट बताओ बेटा, reading comprehension, which of the following is true about Disha Ravi. बेटा दिशा रवि का जिक्र हुआ था ना, वो किस चीज के लिए बेटा हुआ था, क्या चीज ट्रू अबाउट है? She is a political leader, she is a stand up comedian, she is a financial analyst और she is climate change activist. क्या आंसर है जल्दी से बताओ।
ये तो आपको कल मैंने उसमें ही पढ़ा दिया था, जो क्वेश्चन आया था उसमें दिशा रवि के बारे में दिया गया था, ठीक है, तो याद आ गया होगा बेटा, वहीं कल क्वेश्चन में भी दिशा रवि की बात कर रहे थे। वेल डन, बहुत अच्छे, कल से भी याद आया, बढ़िया बच्चे। She is a climate change activist, वो क्लाइमेट चेंज एक्टिविस्ट थी, ओके, उसी के बारे में बेटा लिखा गया था। नेक्स्ट बताओ, which of the following is used as a tool to repress activism. बेटा कौन सा हम टूल यूज करते हैं रिप्रेस करने के लिए एक्टिविज्म को? Uh, बेटा प्रोविजन ऑफ सेडिशन या matter of national security, economic justice या फिर राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन। जल्दी से बताओ which of the following is used to as a tool to repress, दबाना बेटा एक्टिविज्म को, क्या क्या यूज करते हैं? बहुत बढ़िया, इससे पता चलता है कि आप पढ़ के आते हो। बहुत बढ़िया बेटा, प्रोविजन ऑफ सेडिशन, बिल्कुल सही बात है बेटा, प्रोविजन लिए गए थे सेडिशन से, जिससे हम क्या करते हैं, एक्टिविटीज को दबा देते हैं। पढ़ के आते हो, बहुत अच्छे। आज इसका मतलब सब पढ़ के आए हैं। ओके, आज शुरू करता हूं। अब शुरू को होता है आपका एडिटोरियल का वोकैबुलरी वाला सेक्शन। आज के भी वर्ड्स आपको बहुत पसंद आने वाले हैं। एक बार सब लोग थम्स अप कर दो, सेशन को लाइक और शेयर कर दें। सर मैं साथ ही साथ नोट कर लेता हूं, ये बहुत अच्छी बात है अगर आप करते हैं। आ, बेटा दत्ता, अगर आप नहीं भी करेंगे तो you will get the PDF. मैंने आपको बताया बेटा ये नंबर है nine five four eight it's four eight four double nine double one three. आपको बस कुछ नहीं करना है, अपना नाम लिख के व्हाट्सएप करना है, बस नाम लिख के व्हाट्सएप कर दो, you will get the individual PDF. आपके पास पीडीएफ खुद पहुंच जाएगी और नोटिफिकेशन आ जाएगा। So that won't be the hassle कि आपको पीडीएफ आपके एडिटोरियल ग्रुप में से निकालनी पड़ेगी। You will get the benefits बेटा फ्रॉम my side. पूरी कोशिश है कि आप लोगों से बेटा वोकैब का जो फोबिया हमने पाल रखा है ना, ये 100% आपसे खत्म करवाना है। पहला वर्ड आ जाता है बेटा लूम। पहला वर्ड आता है बेटा लूम। बहुत बढ़िया, आपको खुद चूज करना है ना कि आपको कैसे वर्ड याद रहता है। बेटा पहला वर्ड आ गया आपके सामने लूम। लूम का मतलब क्या होता है बेटा? देखो लूम का मतलब होता है पास ही मंडराना। जैसे कोई चीज लूम करने लग जाती है। सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है बेटा क्लाउड्स का। जब बारिश आने वाली होती है तो क्लाउड्स क्या करते हैं बेटा, मंडराने लग जाते हैं, लूम करते हैं, ठीक है। एक रीलिंग होता है घूमना, जैसे बाज होते हैं ना, वो लूम करने लग जाते हैं शिकार के चारों तरफ, that is called the loom. अच्छा बहुत बढ़िया बेटा संदीप, बहुत क्लोज नंबर लिया है बेटा आपने, या हो सकता है मैंने आपको देख के लिया हो कि ऐसा नंबर लूंगा मैं आज। तो पास ही मंडराना, To appear seriously and likely to happen soon, बेटा आ, बिल्कुल seriously and likely happen to soon, जल्दी हो जाएगा। And to appear as a large shape that is not clear specially in a frightening way. ये कुछ ऐसे समझ लो होता है ना कि आपने भूत वूत की मूवी देखी हो, हॉरर मूवीज, हॉन्टेड मूवीज, तो एकदम कहते हैं ना एक बड़ी सी शेप मेरे ऊपर से गुजर गई, मतलब मुझे पता नहीं चला वो क्या हो गई। आप कहते हो कोई, मुझे लग रहा है कि यहाँ कुछ मंडरा रहा है, यानी कि कोई बड़ी सी शेप है जो क्लियर नहीं है लेकिन वो है कि आपको दिख रहा होगा, ठीक है। हाँ, लूम को कह दो झूम बराबर झूम, बिल्कुल सही बात है। तो आपने कहा dark storm clouds loomed on the horizon, horizon पे दिखाई दे रहा है कि जो डार्क स्टॉर्म क्लाउड्स है ना ये लूम करते हैं। बहुत सारी मूवीज में दिखता है ना, तूफान आने से पहले होराइजन पे दिखाते हैं, ब्लैक होता चला आता है horizon, that is called the loom. Next, the threat of closure looms over the workforce, मतलब जो थ्रेट है ना किसकी बेटा, क्लोजर की, कि बंद होगी factory. Loom over the workforce, workforce पे बेटा लूम कर रही है कि कुछ ना कुछ चीजें बंद होगा, ठीक है। सर संदीप का नंबर भी आपके नंबर के आसपास मंडरा रहा है, बिल्कुल सही बात है, संदीप का नंबर भी हमारे नंबर के आसपास लूम कर रहा है। ट्रांसल्यूसेंट अपीयरेंस, हेजी हो सकता है बेटा, बिल्कुल ऐसे कह सकते हैं, एकदम सही है। When my health worsen my sister keeps looming, बेटा कीप्स ऑन लूमिंग आएगा, कीप्स ऑन लूमिंग आएगा मुकेश, ऐसे करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, our selection is looming around, आसपास ही मंडरा रहा है कहीं। When you reached at Banke Bihari Shri Radhe is always looming in your mind, बिल्कुल सही बात है बेटा, वहां तो वहां पहुंचने की जरूरत नहीं है, बहुत देर से पहले घूमने लग जाते हैं। When you reached at the Banke Bihari, बिल्कुल सही बात है बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे बेटा, सही एग्जाम्पल ले रहे हो आप, मथुरावासी हो है ना, सही एग्जाम्पल उठा ले तो अपने वहीं के आ जाओ बेटा। लूम है पास ही मंडराना, देखो एग्जाम्पल क्या कहता है, the economy may have emerged from the woods. बेटा देखो इकोनॉमी मे हैव, ऐसा लगता है कि जो इकोनॉमी है ना मे हैव इमर्ज्ड, वो बाहर निकली है फ्रॉम द वुड्स. बेटा वुड्स का मतलब क्या होता है बेटा, कम फ्रॉम द वुड्स का मतलब होता है बाहर निकल जाना जंगल से, और जंगल से बाहर निकलने का मतलब अपनी जान बचा लेना। आप जो खतरे में थे खतरे से बाहर निकल आते हैं, आउट ऑफ द वुड्स होता है, याद रखना। आउट ऑफ द वुड्स एक मुहावरा होता है, आउट की जगह बेटा इन्होंने इमर्ज का यूज किया है। Emerging out of the woods का मतलब होगा खतरे से जो इकोनॉमी है वो अभी बाहर निकली है, बट चैलेंजेस लूम्स, लेकिन जो खतरा है ना चैलेंजेस वो अभी भी मंडरा रहे हैं, यानी कि हम ये नहीं कह सकते कि हम सेफ साइड है, मतलब भी पेंडेमिक का जो खतरा था हम उससे बाहर तो आ गए, आउट ऑफ द वुड्स तो हो गए, लेकिन चैलेंजेस तो अभी भी लूम कर रहे हैं ना कि वैक्सीन कैसे लोगों को लगेगी, इसको कैसे रोका जाएगा। बहुत बढ़िया, वेल डन। तो बेटा एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दो फटाफट। देखो क्या होगा बेटा, लूम का मतलब होता है इंपेंड करना। देखो इंपेंड का मतलब क्या है। अच्छा किसी बच्चे ने कल एक वो वर्ड लिखा था बेटा, समझो एक मेरे पास मैसेज आया था, उसने कोई स्क्रीनशॉट नहीं भेजा कि कुछ वर्ड्स के जो मीनिंग होते हैं ना वो थोड़े से हमें डिफर लगते हैं, ये सिनोनिम्स एंटोनिम्स वाले। बेटा अगर किसी भी वर्ड में प्रॉब्लम आती है, यू हैव माई नंबर, बिना किसी झिझक के स्क्रीनशॉट खींच के भेज दो, I will explain, don't worry, ठीक है।
हम देखो अपनी तरफ से पूरी तरीके से बेटा, मैं आप देखो मेहनत देख रहे हो, पूरा चेक करते हैं, लेकिन इतनी सारी चीज के बीच में हो सकता है कभी कोई वर्ड किसी वजह से गलत हो जाए। मतलब गलती होने के लिए मैं ये नहीं कह सकता नहीं कि वी आर गॉड, हम भगवान हैं, हमसे गलती नहीं होगी। बेटा मैं बस ये कह रहा हूँ we are trying to do our best, हम पूरी कोशिश करते हैं बढ़िया करने की। एक एक वर्ड की एक्सप्लेनेशन अगर यहाँ नहीं है तो यहाँ भी देते हैं, ठीक है, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। पर फिर भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज साथ के साथ इन्फॉर्म करें। बी आर रिस्पॉन्सिबल स्टूडेंट, बात समझ गए? बी आर रिस्पॉन्सिबल स्टूडेंट मतलब दो तरीके के होते हैं ना, एक वो होते हैं जो कमियां ढूँढने वाले स्टूडेंट होते हैं, एक वो होते हैं जो जेन्युइन है कि गलत है तो गलत होना मतलब मजाक नहीं बनाया जाता है, गलत होने का मतलब गलत है तो उसको बताया जाता है, ठीक है। तो मैं आपको सबको कह रहा हूं कि कुछ लगे तो बेटा जरूर मुझे एकदम बताएंगे फटाफट, जैसे हम सारे बच्चों का करेक्ट करा दें। आज बेटा पहले भी गलती हो गई थी एक बार, तो हमने करेक्शन में डाल के करेक्ट करा दी थी। देखो इम्पेंड का मतलब क्या होता है, इम्पेंड होता है if an event impends, मतलब usually an event, event that is unpleasant or unwanted is going to happen soon, जल्दी होगा, मतलब कुछ चीज इंपेंड होगी, इसका मतलब कुछ बुरा सा, कुछ गलत सा जो आप नहीं चाहते हैं, जो बहुत अनप्लेजेंट है, वो बहुत जल्दी होने वाला है। Okay, that is called impend. Next आ जाओ बेटा, अपीयर तो आसान वर्ड है, प्रतीत होना, और कम टू लाइट मतलब किसी चीज को बेटा रोशनी में लाना, प्रकाश डालना, किसी चीज के बारे में पता चल जाना, ठीक है। अपोजिट देखो, अपोजिट क्या है बेटा, इसके अपोजिट देख लो, सुनो, नो एग्जैक्ट अपोजिट, बेटा कोई अपोजिट इसका है ही नहीं आसपास में कि भाई लूम का अपोजिट हो, ऐसा थोड़ी है कि फ्यूचर में होगा तो इसके लिए पास डाल दो, ठीक है। नेक्स्ट देखो बेटा, अब सुनो इसका मतलब क्या है, साउंड्स लाइक लूम को कैसे समझ लूं? आपने कहा लूम कैसे काम करता है, आपने कहा लूम सर ऐसे काम करता है जैसे Z double O M zoom हो गया कोई चीज, ठीक है। तो बेटा जूम हो गया यानी कि जूम करके देखोगे तो आपको खतरा दिख जाएगा, आप कहेंगे कुछ आसपास में है, that is called the loom. तो जूम और लूम को आप मिला सकती हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, और झूम तो बता ही दिया आपने, झूमते रहना यानी कि मंडराते रहना आसपास में। नेक्स्ट देखो बेटा, फीबल, फीबल बेटा फीबल, आप भी ऐसे बेटा सन निकल जाता है और आप जब बहुत मेहनत करते हो तो आप ऐसे हो जाते हो, इतनी लंबी टंग बाहर निकल जाती है, ठीक है। <laughs> जब सुबह सुबह दौड़ के आते होगे तो ऐसे बड़े लंबे लंबे से सांस लेते होगे, पूरी जान लगा के कि भाई अब हो गया बस, अब थोड़ी देर कुछ मत बोलो, तो दैट इज कॉल्ड फीबल बेटा, ऐसे निकल आती है टंग सुबह सुबह, इट्स कॉल्ड फीबल, कमजोर हो जाना, ठीक है, कमजोर महसूस करना। Let's see, She made a feeble attempt to explain what had happened. उसने जो बताने की कोशिश करी बेटा वो अटेम्प्ट कैसा था, वो फीबल अटेम्प्ट था, मतलब अच्छे से बता ही नहीं पाई बेटा। आप कह सकते हो फीबल क्लासरूम है, उतना स्ट्रांग नहीं है जितना हम चाहते हैं। फीबल पर्सनालिटी है, उतनी पर्सनालिटी स्ट्रांग नहीं है जितनी हम चाहते हैं। और फीबल इंट्रोडक्शन है, इंट्रोडक्शन उतना स्ट्रांग नहीं है जितना होना चाहिए, ठीक है, that is called your feeble, याद रहेगा बेटा। आ जाओ, फीबल का मतलब हो गया the little lamp gave only a feeble light. जो लिटिल लैंप है ना, उससे जो लाइट आती है वो बस फीबल है, बस है, लाइट है, ये सफिशिएंट है, इसमें दिखता विखता कुछ नहीं है, it is called feeble light. याद आ गया? हाँ बेटा वॉबली, बिल्कुल सही बात। तो फीबली बेटा, फीबल समझ आया, feeble is called very weak, कमजोर सा। अब देखो इसको हमने कैसे यूज किया एडिटोरियल में। India's economy is estimated to have rebound. बेटा क्या हो रहा है कि इंडिया की जो इकोनॉमी है ना, is estimated to have rebounded हो चुकी है आउट ऑफ, बेटा किससे, टेक्निकल रिसेशन से, मतलब बाहर आ चुके हैं, to record feeble growth in the October. बेटा रिकॉर्ड करते हैं फीबल ग्रोथ, मतलब कमजोर सी growth in the October and December 2020 period. अक्टूबर और दिसंबर के 2020 पीरियड में वो कमजोर थी, ठीक है। पीडीएफ कहाँ मिलेगी सुमन? अभी आपको नंबर बताया था, वहां मिल जाएगी अगर आप उस पर नाम लिख के भेज देंगे। और उससे अलग बेटा हमने ये कहा कि आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें online benchers का, वहां मिल जाएगी। एवरीवेयर बहुत सारी जगह पीडीएफ डलती है, आप मन से ढूंढोगे तो मिल जाएगी। भाई कहते हैं ना कि ढूंढने से तो भगवान मिल जाते हैं, लोग उन्हें ढूंढ लेते हैं, आपसे एक पीडीएफ नहीं ढूंढी जा रही है तो सुमन कैसे काम चलेगा। <laughs> और स्टूडेंट इतने तेज होते हैं बेटा, टीचर्स के क्लास के नोट्स निकाल लेते हैं, पता नहीं क्या क्या कर जाते हैं स्टूडेंट्स। तो, तो आप बहुत सीधे हो सकते हो जो आप इतने आसानी से पूछ रहे हो, ठीक है। आ जाओ बेटा, <laughs> वेल डन। शुरू करते हैं नेक्स्ट। देखो बेटा नेक्स्ट है हमारा फीबल का क्रेवन होना। बेटा क्रेवन होता हुआ वीक हो जाना, मतलब नॉट सो ब्रेव। बेटा ये है ना प्यूसी लेन, प्यूसीलेनिमिटी। आ, बेटा प्यूसीलेनिमिटी का मतलब भी होता है नॉट ब्रेव, यानी कि कॉवर्ड। एक आदमी बहुत कमजोर सा है, बहुत कमजोर है, लड़ने के मूड में नहीं है, हाँ, विगर नहीं है, एंथुजियाज्म नहीं है, दैट इज कॉल्ड क्रेवन या पुसिलेनिमिटी, ठीक है। पुसिलेनी में से आपने सुना होगा बेटा, वो बहुत काम का वर्ड है। तो प्यूसिलेनिमिटी मतलब होता है नॉट ब्रेव, और प्यूसिलेनिमस, लेनिमस होता है बेटा एडजेक्टिव इसका, ठीक है। तो आपने कहा क्या ब्रॉनी यानी कि ताकतवर, ये पहले भी आया गया था। और बेटा रोबस्ट, ये तो समझ आया, रॉब वाला वर्ड है, रोबस्ट है, ताकतवर आदमी है, ठीक है। हाँ बेटा फिल्मजी, फिल्मजी भी वही था Gajendra, it is also weak. बेटा देखो ऐसे डिफरेंसेस नहीं पता चलते, पहला डिफरेंस तो पार्ट्स ऑफ स्पीच का हो सकता है गजेंद्र, ठीक है, लेकिन वीक था, हमने वीक के लिए वर्ड बता दिया, ओके। अब आपके पास टाइम है, हम आपको वोकैब याद कराने, किसी में दिक्कत लगता है तो बेटा जस्ट हैव अ डिक्शनरी और try to check from there, okay. आ जाओ। साउंड्स लाइक फ्री, और फ्री किससे बेटा? बल से। आप बल से फ्री हो, बल मतलब हिंदी का समझ लो, आप बल से फ्री हो यानी कि आपके अंदर बल नहीं है। अगर आपके अंदर बल नहीं है तो आप कैसे हैं? फीबल हैं। मुझे लगता है आप आज के बाद इस वर्ड को नहीं भूलोगे। आपके अंदर बल नहीं है इसलिए आप फीबल हैं। आपके स्टेट, स्टेटमेंट में बल नहीं है इसलिए आपका स्टेटमेंट फीबल है। आपके एविडेंस में बल नहीं है इसलिए आपका एविडेंस फीबल है। आई थिंक सो बिल्कुल क्लियर है। तो हमें फीबल बढ़िया से समझ आ गया कि फीबल का मतलब होता है फ्री फ्रॉम बल, जिसमें बल ही ना हो, इट्स कॉल्ड फीबल।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, नेक्स्ट वर्ड देखते हैं बेटा, सैम्बलेंस। बिल्कुल सही बात है भाई, सैम्बलेंस को अगर आप देख रहे हो तो रिजेम्बलेंस की साउंड आ रही है ना बेटा, सैम्बलेंस रिजेम्बलेंस, दो तीन बार बोलो बेटा, semblance resemblance semblance resemblance, and you will just remember the word semblance resemblance. क्या है बच्चे, देखो ये सबके सब मतलब मानो ऑरेंज है, ठीक है, उसी की एक बेटा आ, मतलब अलग वैरायटी है, दीज आर द वैरायटीज। तो आप देख पा रहे हो सबके अंदर कुछ ना कुछ बेटा सिमिलैरिटीज हैं। तो आपने कहा ये सब सैम्बलेंस है, सैम्बलेंस मतलब है दिखावा है या अनुरूपता है, अनुरूप मतलब सेम होता है, दिखावा है या अनुरूपता है, मतलब a situation in which something seems to exist, एक ऐसी सिचुएशन जिसमें लगता है कि कुछ होगा तो सही, although this may not in fact be in the case, मतलब जैसा लगता है लेकिन हो सकता है कि ऐसा फैक्चुअल ना हो। A similarity to something, किसी चीज से सिमिलैरिटी, और to appearance of being having something, ऐसा ऐसा अपीयरेंस बेटा जो लगता है कि होगा। सर आप तो ऐसा लग रहा है सारे ही वर्ड रिपीट कर रहे हैं आप, क्या बात है सौरभ, सौरभ बिल्कुल नया पैसेज है बेटा, समझ गए आप। ये सोचो कि बेटा कितना बड़ा सैचुरेशन है, we are going to close 100, और सही आपकी बात है, मुझे भी ऐसा लगता है बेटा नया पैसेज आप देखोगे आपको ऐसा लग रहा होगा वर्ड पुराने, but it's a very fresh passage है, यू विल सी कि बेटा वर्ड्स इतने रिपीट करते हैं, क्या करा जाए, मतलब उतना कलेक्शन निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है। बहुत बढ़िया, तो हम यही कह रहे हैं बेटा कोशिश करो कि आप बस इन्हें करते जाओ, ये सारे के सारे रिवाइव मतलब वर्ड रिपीट भी हो जाएंगे, नए वर्ड्स भी मिलेंगे और आपकी रीडिंग भी बढ़ जाएगी। बहुत बढ़िया, आप बेटा मेहनत कर रहे हो इसलिए आपको समझ आ रहा है। My princess sometimes pretend to be a फूफा जी, at that time she seems to be the sweetest. क्या बात है बेटा मुकेश, बहुत बढ़िया। आ जाओ बेटा नेक्स्ट है। अच्छा वर्ड देख लिया हमने, सेंटेंस की बात करें, देखो the ceasefire brought about a semblance of order. ये जो सीज फायर है ना, हमने कहा युद्ध रोक दो, युद्ध विराम। बेटा सीज फायर क्या होता है? युद्ध विराम, ठीक है। तो युद्ध विराम क्या है? अ सेम्बलेंस ऑफ ऑर्डर। बेटा ऑर्डर का क्या है? सेम्बलेंस है, मतलब ऐसा लगता है कि ऑर्डर्स की सिर्फ रिजेम्बलेंस है, बाकी है कुछ नहीं। हमने ऑर्डर दिखा दिया कि सीज फायर हुआ है, बट रियलिटी में है कुछ नहीं। एक बार बेटा सेशन लाइक और शेयर हो जाए, बहुत बढ़िया। तो हमने कहा, क्या कहा बेटा? Life at last return to some semblance of normalcy. मतलब क्या हुआ कि लास्ट में ऐसा लगता है कि जो लाइफ है ना वो कहीं ना कहीं बेटा नॉर्मलेंसी की तरफ लौटती जा रही है, और नॉर्मलेसी नहीं है लेकिन वो सेम्बलेंस है, यानी कि वो नॉर्मल लाइफ का दिखावा है। दैट इज ओनली द अनुरूपता टू द नॉर्मल लाइफ और कॉपी है। Well done.
आ जाओ बेटा नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, इसका एडिटोरियल का एग्जांपल देखो। द अनलॉकिंग फेज, बेटा जो अनलॉकिंग फेज है ना, that has largely complete by the late September, बेटा जो लेट सितंबर में वो हुई थी बेटा, brought back semblance of, of normalcy, वो क्या है, वो सेम्बलेंस लाती है बेटा नॉर्मलसी का। नेक्स्ट आ जाओ, सेम्बलेंस का मतलब है बेटा सिमिलिट्यूड, यानी कि सेम ही होगा, और बेटा फैसेट भी कॉपी होती है ना किसी चीज के, सेम होगा। बेटा इनकॉन्ग्रुअस मतलब होता है डिफरेंट, सुन लो, इनकॉन्ग्रुअस मतलब होता है डिफरेंट इन ओपिनियन और डिसएग्रीमेंट, और डिस्क्रिपेंसी होता है बेटा झगड़ा। इसका मतलब सही तो है कि रिजेम्बलेंस है, एग्रीमेंट होगा और अपोजिट ये हो जाएगा। तो हमने कैसे कहा, सेम्बलेंस राइम्स लाइक रिजेम्बलेंस, तो रिजेम्बलेंस से साउंड करता है, तो इसका मतलब समझ आ गया। Agreement between India and Pakistan same semblance, बिल्कुल भाई बेटा सही बात है, इंडिया पाकिस्तान के बीच का जो एग्रीमेंट है वो सैम्बलेंस दिखाई देता है। सैम्बलेंस ऑफ किसका, नॉर्मलेसी लिख दो कि नॉर्मलेसी है, ठीक है। नेक्स्ट देखो बेटा, स्पेरिंग क्या होगा, स्पेरिंग समझ लो बेटा, स्पेरिंग होगा प्रोत्साहित करना किसी चीज को बेटा, प्रोत्साहित करना। जैसे आप देख रहे हो कि लीडर कैसे करता है बेटा, लीडर ऐसे डायरेक्ट करता है ना, दैट इज कॉल्ड बेटा प्रोत्साहित करना। आगे देखो, टू एनकरेज एन एक्टिविटी और डेवलपमेंट और make it happen faster. To encourage, encourage करना एन एक्टिविटी को और डेवलपमेंट और मेक इट हैपन फास्टर की चीजें जल्दी से हो जाएं। जैसे आपने कहा my trainer spurred me to keep up a pace of 4 miles an hour, मतलब मेरा जो ट्रेनर है ना, स्पर्ड मी, स्पर कर दिया बेटा, ताकत दी मुझे, to keep up a pace of 4 miles an hour, कि मैं 4 किलोमीटर बेटा एक घंटे में दौड़ पाया। द आपने कहा the band has been spurred on by the success of their last single, मतलब क्या हुआ बेटा, the hand the band had been spurred on, बेटा स्पर्ड ऑन करना यानी कि प्रोत्साहित करता है by the success of their last single को लेके, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे बेटा। सेशन एक बार सब लोग बस लाइक शेयर करते जाओ, सब लोग बने रहो साथ में, और वर्ड याद कराने की बिल्कुल गारंटी है कि वर्ड याद होगा। और सौरभ इसीलिए आपने रिवीजन किया तो आपको सब कुछ एकदम ठीक से याद आ रहा होगा कि हाँ ऐसे ऐसे वर्ड्स होते हैं, ठीक है। इसीलिए हम कहते हैं कि जिस दिन से आप शुरू करें that should be the very first day of your vocab ladder. आप इसमें ये ना सोचें कि मैं मुझे पहली वाली जो पीडीएफ्स हैं उनको हमें कलेक्ट करना है, ठीक है। आ जाओ, हमने कहा बेटा brought back a semblance of normalcy, जब हम वापस लेके आते हैं ना नॉर्मल, नॉर्मलसी का क्या बेटा सैम्बलेंस की मतलब चीजें नॉर्मल हुई हैं, with pent up and festival demand के साथ में स्परिंग स्पेंडिंग, मतलब क्या होता है बेटा, तो हम स्पेंडिंग को क्या करते हैं, स्पर करते हैं, यानी कि उसको ताकत देते हैं, एंड हेल्प रोबोट बेटा क्या प्रोडक्शन लाइंस और जो प्रोडक्शन लाइंस हैं उनको रिबूट कर देते हैं और दोबारा से शुरू करते हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया, स्पर करना बेटा मोटिवेट करना, बिल्कुल सही बात है, या किसी को इंसाइट कर देना, एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट देखो, डीमोरलाइज कर देना, मोरल को कम कर देना और डिसकंसोलेट कर देना बेटा, डिसकंसोलेट करना यानी कि उसको दबा देना, ठीक है ना, शांत कर देना, that is called the exercise in the morning spurs to study. बेटा सही बात है, स्पर्स करती है स्टडी को, बिल्कुल एकदम सही बात है कि क्या देती है energy. After watching a motivational video he was feeling super, और सुपर का मतलब इस पर, बिल्कुल सही बात है। एक मोटिवेशनल वीडियो या क्लास देने के बाद वो सुपर फील करता है और सुपर का मतलब वो स्पर फील करता है, ठीक है, that is called the super या spur. I am spurring work you, बेटा सेंटेंस सही नहीं है, मतलब भी नहीं समझ आ रहा है कैसे हो रहा है बेटा ये। आ जाओ आ बेटा, बुलवॉक क्या होता है, बुलवॉक समझो बेटा, बुलवॉक आर साइलेंट है तो बुलवॉक बोला जाएगा। बांध होता है बेटा एक तरीके का, जैसा आप देख रहे हो बड़ी पावरफुल सी बेटा बिल्डिंग की वॉल्स बनी हुई है, ठीक है, इन दिस मैनर, जैसे बना रखी ना ताकतवर walls like this. A wall built as a defence, बेटा आपने एक वॉल को बिल्ट करा एज अ डिफेंस कि वो डिफेंस करेगी, प्रोटेक्ट करेगी। A person और थिंग that protects और डिफेंड्स समथिंग, एक पर्सन या थिंग जो प्रोटेक्ट करता है, डिफेंड करता है किसी को, ठीक है। हाँ बेटा वो दोनों में आ सकता है, बिल्कुल उज्जवल, वो दोनों में आ सकता है, ठीक है। इसीलिए हम कहते हैं ना कि सिनोनिम जब हम निकालते हैं, सिनोनिम जब हम निकालते हैं तो बेटा उस वर्ड का नियर अबाउट मीनिंग ही निकलता है। ये बात मैंने कल भी समझाई थी। आप अगर एक बार उस पर डाल दोगे ना नेट पे तो देखेंगे इतने सारे वर्ड्स हैं, जब आप उनको डिटेल में अलग अलग पढ़ोगे तो थोड़े से अलग हो जाते हैं। सर आप भी हम लोगों को डेली मोटिवेट कर देते हो, जिस दिन आपकी क्लास नहीं होती उस दिन बोरिंग सा लगता है, तो that will be Sunday only. <laughs> क्यों बेटा Priya, that is on Sunday only कि संडे को क्लास नहीं होती है तो बोरिंग क्या, उस दिन तो हम वैसे ही सोते रहते हैं कि संडे है चलो आज बहुत आराम करते हैं। अब तो मंडे टू सैटरडे और वी फेस वी मतलब ट्राई की सैटरडे वाली जो क्लास है वो भी लाइव होगी, टेस्ट भी आपका लाइव लिया जाएगा, ठीक है। आज उसको रिकॉर्डेड नहीं देंगे। हमने कहा my savings were to be bulwark against unemployment at the time, sorry sorry बेटे यहीं तक है। My savings were to be bulwark, bulwark थी बेटा अगेंस्ट अनएम्प्लॉयमेंट, मतलब जब मैं अनएम्प्लॉयड था ना, मेरे पास मतलब कोई जॉब नहीं थी, तो मेरी जो सेविंग्स थी वो क्या थी बेटा, वो मेरे पास बुलवॉक था। आप समझ गए? आप ऐसा कुछ भी चीज बेटा जो आप कहते हो ना कि मुझे प्रोटेक्ट करता है बुरे टाइम पे, that is also called the क्या कहलाएगा बेटा, बुलवॉक। बुलवॉक है आपके लिए जो आपको सपोर्ट करता है, बचा के रखता है। देखो हमने क्या कहा, at the time fascism had many supporters. बेटा फेसिज्म समझ लो क्या होता है, देखो कुछ बच्चों को नहीं पता होगा। बेटा फेसिज्म एक सिस्टम होता है जिसमें लोग अपनी रेस को सपोर्ट करते हैं, अपने लोगों को सपोर्ट करते हैं, और जो गवर्नमेंट होती है ना उसमें ये रहता है कि जो इंसान है, अपोजिशन है, उसे कोई राइट नहीं होता है गवर्नमेंट के साथ, मतलब वो कुछ भी कह पाए गवर्नमेंट के अगेंस्ट। देखो पूरा लिखा है, a political system based on a very powerful leader, बहुत ताकतवर लीडर्स चलाते हैं, स्टेट कंट्रोल होता है, and being extremely proud of country, ये कंट्री के लिए बहुत प्राउड फील करते हैं, एंड रेस के लिए, रेस मतलब जाति के लिए, and in which political opposition is not allowed, इसमें पॉलिटिकल अपोजिशन अलाउड नहीं है, यानी कि आप पॉलिटिक्स का, रूल्स का, गवर्नमेंट का विरोध नहीं कर सकते, दैट इज कॉल्ड फेसिज्म। बहुत काम का वर्ड है, ध्यान से रखना। तो इसको हमने कैसे एक्सप्लेन किया, अब देखो, at the time fascism had many supporters in the west. जब हम देखते हैं ना बेटा time fascism had many supporters, बहुत सारे सपोर्टर्स थे किसके बेटा, फेसिज्म के वेस्ट में। हु सॉ, हु सॉ कौन देखता है, it is a bulwark against communism, कि कम्युनिज्म के अगेंस्ट क्या होगा बेटा, बुलवॉक होगा, यानी कि यह हमें कम्युनिज्म से बचा लेगा, ऐसा कौन सोचता है, ठीक है। So that is called bulwark. समझ आ गया मीनिंग, ठीक। नेक्स्ट आ जाओ। On the border of the US and Mexico was a illogical idea. ठीक है बेटा धनंजय, आपका कंटेंट तैयार है, बढ़िया बच्चे। आपने कहा agriculture remained the resilient bulwark. देखो जो एग्रीकल्चर था ना, रिमेन्ड था, क्या रिजिलेंट बेटा, रिजिलेंट होता है ना ताकतवर, रिजिलेंट मतलब पावरफुल, पॉजिटिव, एंथुजियास्टिक। बुलवॉक था बेटा, एक दीवार थी इन द थर्ड क्वार्टर और तीसरे क्वार्टर में, मतलब तीसरे क्वार्टर में जो हमें बचा पाया ना, वो कौन बचा पाया बेटा, agriculture. With farm GVA rising by 3.9 after being the sole sector, मतलब पूरी तरीके से बेटा ये हमें बचा पाया, प्रोटेक्ट कर पाया। इसका मतलब क्या है बेटा, मेन स्टे होगा, बिल्कुल सही है। डिफेंडर होगा, ये डिफेंडर है यानी कि डिफेंड करता है। और रैम्पार्ट होता है बेटा, ऐसे ही कोई आपने चीजें बना रखी हैं, जैसे आपने कोई बांध बनाया होता है, that is called the rampart. Okay, Indian dams will walk us from the flood, बेटा बिल्कुल सही बात है, बचाते हैं। अपोजिट एग्रेसर होगा, लड़ने के मूड में है। असेलेंट होगा बेटा, वन हु अटैक्स को असेलेंट कहते हैं, इसे याद कर लेना। असेलेंट होता है बेटा one who attacks. Bull plus work, यानी कि bulls work carrying bricks for the work as a wall construction, मतलब आप समझ लो बुल प्लस वर्क है, या तो आप ऐसे समझ लो कि बुल का वर्क है, ताकतवर वर्क है, या आप ये समझ लो कि बुल वर्क करते हैं हमारे लिए, हमें प्रोटेक्ट करते हैं, that is called the bulwark. आप कैसे भी इसको याद करें। There is a dispute between India and Pakistan over forming a bulwark on the Indus river. ठीक है बेटा, बिल्कुल सही।
Courage works as bulwark to one's fearing attitude. बिल्कुल करेज बेटा कीर्ति का आप बड़े बड़े सेंटेंस नहीं आ रहे हैं आजकल हैं क्या पहले बहुत बड़े बड़े लिखते थे, आजकल बेटा छोटे छोटे सेंटेंस से काम चला रहे हो। अभी देखो मैं आपको बताता हूँ, संडे को मुझे टाइम दो एंड मंडे वाले सेशन में if I got the time, मैं मतलब कमिटमेंट अभी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मंडे वाले सेशन में I try to do something कि आपको मैं कुछ चीज़ें बताऊंगा और वो हम करना शुरू करेंगे and then you will see कि आपको वर्ड्स की तो मतलब पूरी कोशिश ये है कि वर्ड्स को आप, वर्ड आपको कभी परेशान नहीं करेंगे, आपको कुछ भी परेशान कर दिया आपको एग्जाम में आपको वर्ड्स परेशान नहीं करेंगे, ऐसा कुछ अभी और प्लान करने वाले हैं, ठीक है। आ जाओ बेटा। आज मेरे घर के पास एक बीएसएफ जवान शहीद हो गए जैसलमेर बॉर्डर पर। अरे यार बहुत दुखी की बात है बेटा रुखसार, बहुत बहुत दुख वाली बात है बेटा। And futuristic technologies are creating bulwark among children parents. बिल्कुल ये बेटा बहुत दुख की बात है। आ, देखो बेटा वर्ड है हमारा टमल्ट, ठीक है। आ, बेटा टमल्ट क्या होता है इसे समझ लो बेटा। टमल्ट होता है आपने का कोलाहल यानी कि शोर शराबा, नॉइज एंड एक्साइटमेंट। बेटा जैसे सब कर रहे हैं ना, नॉइज होगा, एक्साइटमेंट होगा और a state of confusion, change और अनसर्टेनिटी होगा, ठीक है। जैसे आ जाओ, A term, uh, a tumult of shouting and screaming came from within the house. बेटा a tumult of shouting, एक टमल्ट आया बेटा किसका, शाउटिंग का, ठीक है, and screaming came from within the house. बेटा घर के अंदर से बहुत ज्यादा शोर शराबा टमल्ट आ रहा था। He was shaken by the tumult of his feelings. बेटा he was shaken by the tumult of his feelings. बेटा क्या हुआ, वो शेकन हो गया टमल्ट ऑफ हिज फीलिंग्स, अपनी फीलिंग के मतलब उसको लेके बेटा शोर शराबे को लेके, तो दैट इज कॉल्ड द बेटा टमल्ट। ओके हाँ बेटा एक बार रिप लिख दो सब लोग, सच में बहुत दुख की बात है भाई। सर संडे को आप भी एक 25 मिनट की क्लास ले लीजिए जिसमें हम आ, सब आपसे बात भी कर लेंगे और थोड़ी मोटिवेट भी हो जाएंगे, लाइक टॉक विद इंग्लिश दुनिया। ठीक है बेटा करते हैं ऐसा कुछ, ठीक है बिल्कुल। हाँ बेटा मतलब सच में आप देखो मैं कैमरे के सामने खड़ा हूँ, बच्चे क्लास चल रही है, लेकिन सच में ऐसी चीज़ों को ना एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। मतलब कितना दुख होता है, मैंने भी एक बार देखा है हमारे बिल्कुल पास में किसी का कोई हुए थे शहीद, या मतलब वो फीलिंग नहीं बत एक्सप्लेन कर सकता कोई कि मतलब किसी आदमी ने, आप सोच के देखो भाई कोई भी इंसान और मतलब देश के लिए भाई चले जाना, कुछ लोग उनकी कदर नहीं करते हैं तब बहुत ज़्यादा दुख होता है। मैं जैसे देखता हूँ कि आर्मी पर्सनल्स घूमते रहते हैं और कुछ लोग ऐसे ही मतलब सोचते हैं ग्रांटेड ले लेते हैं उनको, तो बहुत गलत लगता है बेटा। और मुझे जो सबसे ज़्यादा लाइन याद आती है वो कैप्टन बत्रा वाली बेटा याद आती है। उनके बारे में एक थे उनके मेजर वेजर, वो बता रहे थे कि जब वो लास्ट मोमेंट था ना उस चौकी पे अटैक करने वाला, तो उन्होंने बहुत अच्छे से समझाया कि मुझे जाना था आगे बीइंग सीनियर, लेकिन मैंने जाने लगा तो उनका नहीं, तुम तो शादीशुदा हो, तुम्हारे बच्चे हैं, सब कुछ हैं, तुम रुको मैं निकलता हूँ। और जैसे ही वो बाहर निकले, चौकी तो जीत ली इंडियंस ने, लेकिन वो शहीद हो गए। तो यार ऐसी लाइनें सुन के लगता है कि सही बात है कि आर्मी वाले लोगों के अंदर कितना जज्बा होता है। तभी जब से मैं सीडीएस पढ़ाने लगा हूँ ना, मुझे ऐसा लगता है कि सही बात है यार, ये डिफेंस पर्सनल बनेंगे और इनके अंदर वो पैशन है, वो बर्निंग है कि कुछ भी कर सकते हैं। आप यकीन मानो कि आपको पढ़ाते हुए मुझे बहुत मोटिवेशन आता है कि मुझे लगता है कि मैं उस क्लास को पढ़ा रहा हूँ जिसके अंदर वो आग है भी बहुत, मतलब अल्टीमेट, ठीक है, मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता यार वो वाली वर्ड्स। हम्म। और आपको सबको मैं बताऊं कि विक्रम सर के जो इंटरव्यूज़ हैं बेटा, जो भी उनके लाइफ के बारे में पढ़ा हुआ है, आप सबको एक बार पढ़ना चाहिए। हाँ बेटा, एक बार आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए। मतलब you just feel कि जैसे होता है ना कि बच्चे कहते हैं कि मोटिवेशन नहीं आता है, या हम कहते हैं कि एक आदमी को कैसे मतलब ये चीज़ें आ जाती हैं निकल के कि आ, कोई आदमी बहुत कम उम्र में कामयाब हो जाता है, चीज़ों को बहुत अच्छे से देखने लग जाता है। तो ऐसी ही चीज़ें बेटा कहीं ना कहीं दिमाग पे स्ट्राइक करती हैं। ओके, तो मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ज़रूर देखें। Once a soldier always a soldier, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, आ जाओ बेटा, चलो शुरू करते हैं। ठीक, और बेटा let's start. तो बच्चे ये कहलाता है टमल्ट ऑफ his feelings. ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। इसमें देखो हमने क्या कहा है, growth numbers along alone may still not be capturing the tumult force by बेटा swathes of informality and micro enterprises. मतलब क्या हुआ uh, बेटा, जो ग्रोथ नंबर्स है ना, अलोन may still not be capturing, वो आप कैप्चर नहीं कर सकते हैं। The tumult faced, बेटा tumult faced by the swathes, जो टमल्ट या एक्साइटमेंट या कंफ्यूजन फेस किया जा रहा है ना by the swathes of informal and micro enterprises के द्वारा, तो आप वो ग्रोथ नंबर को कभी भी अकेले नहीं कैप्चर कर सकते हो, जो इन्होंने छोटी ऑर्गेनाइजेशन ने बेटा ये सब कर रखा है। तो इसका मतलब क्या होता है बेटा, डिसएरे, कंफ्यूजन होगा, और बेटा कोमोशन होता है, साउंड होती है, आपको बताया था ना, कोमोशन, कोमोशन होगा, डिन होगा, पेंडिमोनियम होगा, ठीक है, तो that is called बेटा this one. Okay, आ जाओ। आ, बेटा अपोजिट क्या होगा, ट्रैंक्विलिटी होगा, शांत होगा, रिपोज होता है एक ऐसी स्टेट बेटा, रिपोज में चले जाना, बिल्कुल परफेक्ट काम स्टेट का मतलब होता है रिपोज हो जाना, ठीक है, काम स्टेट होती है रिपोज। नेक्स्ट आ जाओ।
आ, बेटा नेक्स्ट ये आपको मैं बता दूं, सी एच एस एल का बेटा हम लोग इंडियन पॉलिटी का एक पूरा क्लास आपको प्रोवाइड करें, ठीक। कासिफ सर एक ही क्लास में आ, पूरा आपका इंडियन पॉलिटी खत्म कर देंगे और जो सी एच एस एल के लिए मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उतना सेक्शन कवर किया जाएगा। 12 बजे से बेटा क्लास होगी 6 मार्च को। ऐसे ही ताहिर सर बेटा 7 मार्च को 3 बजे से आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का वो सारा सेक्शन, वैसे सारे क्वेश्चंस को कवर करेंगे जो आपके सी एच एस एल में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करने वाले हैं। तो डोंट मिस these sessions बेटा, बिल्कुल भी मिस ना करें। आ जाओ बेटा, एक्सपीडिशियस ये वर्ड है बच्चे, एक्सपीडिशियस। ये एक्सपीडिशियस क्या होता है बेटा? एक्सपीडिशियस होता है बहुत तेजी से, शीघ्र। जैसे आपने कहा that works well without wasting time money etcetera, जो बहुत तेजी से काम करता है विदाउट वेस्टिंग टाइम मनी और मतलब ये सब एक्स्ट्रा वो खत्म करे, तो दैट इज कॉल्ड बेटा क्या, एक्सपीडिशियस। देख पा रहा हूँ, the bank was expeditious in replying to my letter. बेटा बैंक बहुत एक्सपीडिशियस था मेरे लेटर का रिप्लाई देने में। और we will provide a fair and expeditious system for examining claiming of for refugee status. मतलब वी विल प्रोवाइड, हम प्रोवाइड करेंगे फेयर एंड एक्सपीडिशियस सिस्टम, एक फेयर और एक्सपीडिशियस सिस्टम बेटा फॉर एग्जामिन, एग्जामिन करने के लिए, क्लेम करने के लिए, फॉर रिफ्यूजी स्टेटस, जिनके पास रिफ्यूजी स्टेटस है ना बेटा, उस सब के लिए हम ये सब करने वाले हैं। ओके, नेक्स्ट आ जाओ बेटा, नेक्स्ट बात करते हैं। एक्सपीडिशियस का मतलब होता है that works well without wasting time money etcetera. Okay, next, the smooth and expeditious roll out of the vaccine with the private sector drafted into achieve scale. मतलब क्या होगा, द स्मूथ बेटा आसान सा, एंड एक्सपीडिशियस तेजी वाला, शीघ्र, जो कॉल रोल आउट है ना बेटा, खुलने वाला ऑफ द वैक्सीन का मतलब मिलने वाली है, with the private sector drafted, sir private sector के साथ वो ड्राफ्टेड हो चुकी है इनटू अचीव स्केल, मतलब उस नंबर को प्राप्त करने के लिए हम क्या कर रहे हैं कि जो प्राइवेट लोग हैं, एक्सपीडाइज C D S batch, expedition, हाँ बेटा सी डी एस बैच होता है, तो अब समझ आ गया बेटा एक्सपीडिशियस का मतलब क्या होता है, that is called your adjective है, इसका मतलब होता है तेजी से, तो हम उस नंबर को तेजी से अचीव करने वाले हैं तो एक्सपीडिशियस होगा। बहुत बढ़िया, जो बेटा नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट देखो एक्सपीडिशियस मतलब क्या होगा बेटा, निम्बल होगा, फुर्ती के साथ। स्विफ्ट तो आसान वर्ड है, तेज होता है, ठीक है, गाड़ी का नाम है, याद ही रहेगा। अब बेटा डॉडलिंग क्या होता है, धीरे धीरे करना किसी चीज को, वेरी स्लो, और लैगिंग हो जाता है बेटा किसी के बीच में गैप आ जाना, it is called the lagging, ठीक है। नेक्स्ट एक्सपर्ट प्लस पीईडी मतलब performance enhancing drug, work very fast and efficiently, मतलब आपने समझ लिया कि बेटा एक्सपर्ट है इन पी एन पीईडी, मतलब आपने कहा परफॉर्मेंस एनहेंसिंग ड्रग, पीईडी का मतलब होता है परफॉर्मेंस एनहेंसिंग ड्रग। तो बेटा क्या होता है कि जो परफॉर्मेंस एक्सपेंडिंग एनहेंसिंग ड्रग्स होती है ना, ये एक्सपर्ट को क्या कर देती है बेटा, एक्सपीडिश एक्सपीडिशियस बना देती है, वो बहुत तेजी से काम करने लग जाता है। ओके, एक्सपीडिशन, स्विफ्ट, निम्बल, ओके, बहुत बढ़िया, अच्छे अच्छे एग्जाम्पल लिख रहे हो। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, डेफ्टली, देखो डेफ्टली आ गया, तो डेफ्टली में बेटा ये तो पता है ना, D E F T, D E F T, ये कौन होते हैं बेटा, डेफ्टी तो होते हैं कुशल, तो डेफ्टली तेजी से, कुशलता से, चतुराई से, इन अ स्किलफुल, क्लेवर और क्विक वे। आपने देखा होगा बहुत सारे बेटा ये बारटेंडर जो होते हैं ये बहुत अच्छे से बेटा ऐसे बनाते हैं ना, कॉकटेल बनाते हैं, आपने देखा होगा कि कैसे कॉकटेल्स बनाते हैं, बहुत अच्छे से अपने मतलब मूवमेंट्स को शो करते हैं, जेस्चर्स को शो करते हैं और उनको बेटा अच्छे अच्छे से रोटेट करते हैं, तो आपने वो सब देखा होगा, बड़ी अच्छी सी बेटा बेटा वो है। आ धीरे धीरे रे मन माली सोचे सो घड़ा पर ऋतु आए फल होए। बहुत बढ़िया मुकेश, बहुत अच्छे। बट मुकेश कमेंट सेक्शन में बेटा ये सब लिखोगे तो बहुत अच्छा लगेगा। आ जाओ आ बेटा, he deftly caught the ball, मतलब क्या हुआ, he deftly caught the ball, उसने बड़ी चतुराई से, बड़ी तेजी से बॉल को पकड़ लिया कुशलता के साथ में। और she deftly avoided answering his question, उसने क्या करा बेटा, बड़ी डेफ्टली, बड़ी चतुराई से अवॉइड कर दिया आंसरिंग हिज क्वेश्चन, कि जैसे होता है ना कि बच्चे आंसर करने से, बच्चे चतुराई से बच जाते हैं टीचर के, तो उसको डेफ्टली आप कह सकते हो, उसने डेफ्टली ऐसा किया, ठीक है। रविंदर, रविंदर मैं आपसे ये कह रहा हूँ बेटा, ये सब चीज़ें मैं कैसे बता सकता हूँ ना, आ, भाई आप मेरे क्लास के बारे में पूछोगे मैं वही तो बताऊंगा। चंदन रोशन सर के इतने सारे यूट्यूब्स होते हैं बेटा, आप उनकी क्लास में जाके उन्हीं से पूछो, है ना। मैं ये कह दूं कि मिल जाएगी, वो कहते हैं हमारे पास तो है ही नहीं, तो बेटा वो आप उनसे बातें करो कि क्यों नहीं दे रहे हैं, कैसे देंगे, ठीक है, वो ज़्यादा अच्छा होगा। You are to be a deft person in your field to perform expeditious work. बहुत बढ़िया बेटा, बहुत अच्छे सौरभ, एकदम सही है, मिला दिए वर्ड्स, बहुत अच्छे। Diplomat deals with border issues deftly, बिल्कुल सही बात है, वो बड़ी चतुराई से बेटा बॉर्डर इश्यूज को डील करते हैं। विद द प्राइवेट सेक्टर, जो प्राइवेट सेक्टर है ना, drafted in to achieve scale, जो ड्राफ्ट किया गया है उस नंबर को प्राप्त करने के लिए, स्केल का मतलब है नंबर समझ लो, is an imperative to help Indian navigate the bumps heads ahead more deftly. बेटा क्या करेगा, वो हेल्प करेगा बहुत अच्छे से बेटा डेफ्टली, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, हमने नेक्स्ट बात की बेटा डेफ्टली का मतलब स्किलफुल होगा, ठीक है, एम्बीडेक्स्ट्रस हम पढ़ ही चुके हैं, और डेक्स्ट्रस होगा, ठीक। अपोजिट क्या हो जाएगा बेटा, क्लमसी हो जाएगा, धुंधला सा, बेकार सा, और इनएप्ट हो जाएगा, कार्यकुशलता की कमी होना। तो आपने कहा handicapped people like the deaf बेटा are sometimes skillful in other activities, मतलब क्या होता है, अगर कोई डीफ है बेटा तो क्या है, वो अदर एक्टिविटीज में स्किलफुल है, that is called the deft, okay, किसी चीज में बेटा स्किल्ड होना। नेक्स्ट आओ, अब देखो ये कुछ बेटा फ्रेजेस आती है, मैं आपको ये बताऊं, देखो आज जितने स्टूडेंट्स हैं ध्यान से समझना, कोशिश ये की जाती है कि एडिटोरियल का कोई ऐसा कॉर्नर ना बचे। आप लोग पढ़ते हैं, आप अपना एक्सपीरियंस बताओ बेटा, क्या सच में सारे वो वर्ड्स जो डिफिकल्ट लगते हैं डील हो जाते हैं? मैं ये नहीं कहूँगा कि क्योंकि कभी-कभी ज़्यादा वर्ड्स हो सकते हैं कभी-कभी, लेकिन कोशिश ये रहती है कि एडिटोरियल का पूरा जो सेक्शन है उसका कोई भी ऐसा कॉर्नर या लाइन ना बचे जहां के डिफिकल्ट वर्ड्स आपको हम ना कराएं, ठीक है। तो पूरी कोशिश है कि इसके बाद जब आप एडिटोरियल पढ़ते हैं तो एडिटोरियल आपको इतना आसान लगना चाहिए कि आपको कभी डिक्शनरी की ज़रूरत ना पड़े, ओके। तो बस आप अपना एक बार रिव्यू और दो कि क्या आपको सच में सारे वर्ड्स एज इट इज मिल जाते हैं, मतलब पढ़ने में आसानी लगती होगी, ठीक। जो भी आपकी ओपिनियन है वो जरूर लिखो। मैं आगे शुरू करता हूं, समझो। इसीलिए आप देख पा रहे हो ना, अंशुल बताया तो था बेटा, it is this is nine five four eight four double nine double one three. लेकिन बेटा बस व्हाट्सएप करेंगे और जब मैं फ्री हूँगा तभी आपसे बात कर पाऊंगा, ठीक है। This is the number we have. आ जाओ शुरू करता हूं। आप बेटा emerged from the woods and out of the woods पढ़ाया था बेटा, इमर्ज्ड होना वुड्स है और out of the woods, okay. हाँ बेटा हमेशा के लिए सेव मिलेगी, हमेशा के लिए सेव वीडियो मिलेगी बेटा, आ जाओ। आ, बेटा हंड्रेड प्लस लाइक्स हो जाने चाहिए, क्या बात है, इतने दिन से पढ़ा रहे, क्या बात, बहुत बढ़िया। सर आप पास में नहीं हैं, otherwise I give you a tight hug for this initiative sir. सब समझ आता है, थैंक यू बेटा, थैंक यू बेटा, थैंक यू। बिल्कुल टाइट हग देना एकदम, बस सिलेक्शन लेके आ जाओ, ठीक है, जप्पी वप्पी सब हो जाएंगी, बस सिलेक्शन लेके आ जाओ बस फटाफट सौरभ, ठीक है। और आप तो बेटा बहुत मेहनत कर रहे हो, तो आपका तो होपफुली बहुत जल्दी सिलेक्शन होना भी चाहिए। मतलब होता है ना कि भगवान कब तक इम्तिहान लेगा, वो जल्दी से जल्दी हो जाए तो बहुत बढ़िया बात है। और बेटा समझते हैं आउट ऑफ डेंजर और डिफिकल्टी, बेटा खतरे से बाहर निकल आना। आपने कहा the project has been given funding for another year but it is not out of the woods yet. मतलब एक बार और बेटा हमने क्या कर दिया, फंड कर दिया, लेकिन अभी भी ये खतरे से बाहर नहीं है। Her surgery went as well as he could have hoped but she is not out of the woods yet, वो अभी भी आउट ऑफ द वुड्स नहीं है। बेटा एग्जाम्पल ऑफ एडिटोरियल समझो, the company may have emerged from the woods, बेटा बाहर निकल चुकी है बट चैलेंजेस लूम्स, मतलब अभी क्या इकोनॉमी बाहर निकली है लेकिन चैलेंजेस अभी भी लूम करते हैं। नेक्स्ट आ जाओ, take the wind out of some someone sail. बेटा देखो सेल क्या होते हैं, पाल होते हैं, जैसे जो आप ये समझो आ, जैसे बोट चलती है तो उसके सेल खोल दिए जाते हैं, उनके अंदर हवा भर जाती है, उस एयर के प्रेशर से बोट मूव करने लग जाती है, आपको समझ आ जाएगा। तो आपने क्या कहा बेटा, आपने ये कहा कि जो सेल आपके भरे पड़े ना, आपके अंदर जो हवा भरी पड़ी है, take the wind out of someone sail, आपने उस हवा को निकाल दिया। आपके अंदर जो हवा भरी हुई है ना कि आप बहुत ताकतवर है, किसी ने उस हवा को निकाल दिया। अगर कोई वो हवा निकाल दे तो क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे sir to diminish one's enthusiasm, आपका जो एंथुजियाज्म था वो कम हो जाएगा, एक्साइटमेंट आपके कम हो जाएगा, पॉजिटिव आउटलुक आपका कम हो जाएगा। क्या आपको मेरी बात समझ आ गई कि कैसे ये बना है? ठीक है, ध्यान रखने वाली बात है और आपको हमेशा याद भी रहेगा कि आपके जो मतलब हवा भरी थी ना आपके अंदर, वो सब निकाल दी, तो आपकी हवा निकल गई तो आप एंथुजियाज्म कम हो गया, एक्साइटमेंट भी नहीं रहा, पॉजिटिव आउटलुक भी नहीं रहा। ठीक है, तो हमने कहा she thought she had won but when I told her the letter was a scam, I it really बेटा took the wind out of her sail. तो क्या करा बेटा, उसने उसके हवा निकाल दी कि मतलब जो उसे पता चला कि उसके सिलेक्शन का जो लेटर था वो बिल्कुल झूठा था, वो एक स्कैम था। It took the wind out of her his sails to learn that nearly half of his bonus would go to taxes. मतलब जब उसे पता चला कि उसका जो बोनस है ना वो आधा तो टैक्सेस में ही चला जाएगा, तो बेटा क्या हुआ, उसकी हवा निकल गई, मतलब उसके अंदर जो कॉन्फिडेंस एंथुजियाज्म था वो कम हो गया। ठीक, नेक्स्ट आ जाओ। हाँ बेटा ये है just as the short notice pandemic lockdown and the subsequent case surge took the wind out of the mobility and the economic activity. मतलब क्या होगा बेटा, took the wind out of the mobility, ये सबसे बेटा बिल्कुल अपने एंथुजियाज्म को कम कर दिया। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, एक वर्ड होता है पेंटअप। पेंटअप का मतलब क्या होता है समझो, पेंटअप मतलब feelings are not allowed to be expressed और रिलीज्ड। बेटा फीलिंग्स आर नॉट अलाउड, आप फीलिंग्स को कैसे अलाउड नहीं कर सकते एक्सप्रेस्ड और रिलीज, मतलब पेंटअप करना, ऐसे समझ लो जिप अप करना, यानी कि आप कहते हैं ना अपने लिप्स को जिप अप करो, यानी कि बंद कर लो, मुंह बंद कर लो बेटा, वो ये कि आप फीलिंग्स को रिलीज नहीं कर सकते। जैसे देखो सेंटेंस क्या है, I don't think anybody would like being pent up in the house all the time. मतलब मुझे कभी नहीं लगता कि कोई आदमी कभी भी बेटा पेंटअप कर पाएगा अपनी फीलिंग्स को in the house all the time, कि कभी भी कोई आदमी घर में हम बोल पाएगा, फ्री स्पीच दे पाएगा, सबके सब बेटा घर में चुपचाप बैठे रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट है बच्चे, all that pent up frustration gushed out in the torment torrent of abuse. मतलब all that pent up frustration, वो जो पेंट अप फ्रस्ट्रेशन थी ना, भरी हुई फ्रस्ट्रेशन थी, गस्ड आउट, बेटा गस आउट करना होता फूट फूट के बाहर निकलना, इन अ टॉरेंट, टॉरेंट मतलब होती है धारा, किसकी बेटा, अब्यूज, मतलब ये समझ लो पूरी अब्यूज की धारा आ गई, होता है ना कि बहुत देर तक आप झेल रहे थे लोगों को, सब आपको उल्टा सीधा कह रहे थे, तो एक बार आपने जो फीलिंग्स थी ना वो पूरी बेटा अब्यूज की फॉर्म में इसमें निकाल दी, गालियां दे दे के अपनी फीलिंग्स बाहर निकाल दी, that is called pent up. Okay, पेंटअप समझ आ गया। नेक्स्ट आओ, आ, आपने कहा brought back a semblance of normalcy with pent up and festival demand. बेटा विद किसके साथ? पेंटअप के साथ, मतलब दबाने के साथ, and festival demand spurring spending जो बढ़ता जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आओ, नेक्स्ट वर्ड है बच्चे बोर्ड वेल फॉर। समझो ये बोर्ड आपने सुना होगा, याद आ रहा है बेटा, बोर्डिंग। बोर्ड मतलब होता है जब आप फ्यूचर के बारे में कुछ पता लगा देते हो, ठीक है। बोर्ड मतलब एक सिंबल होता है कि फ्यूचर में क्या होगा, it is called your word board, ठीक है। अब बोर्ड वेल फॉर का मतलब हो गया फ्यूचर के बारे में वेल यानी कि अच्छा पता चल जाना। आपने कहा टू सीम इंडिकेटिव और फेवरेबल आउटकम, ऐसा लगता है कि कुछ पॉजिटिव रिजल्ट आने वाला है, तो आपने कहा बोर्ड वेल फॉर, मुझे पॉजिटिव फीलिंग आ रही है। तो बोर्ड माने फ्यूचर का पता चल रहा है जो वेल है। आपने कहा sunny weather bodes well for our flight leaving on time, मतलब सनी वेदर मुझे ये बताता है कि हमारी फ्लाइट जो होगी वो बेटा ऑन टाइम चलेगी, ठीक है। आगे देखो, being late to a job interview does not bode well for your getting hired, मतलब अगर आप इंटरव्यू के लिए लेट होते हो तो डजंट बोर्ड वेल, उससे आपको पॉजिटिव फीलिंग नहीं आएगी for you are getting hired, कि तुम्हें कोई हायर करेगा, ठीक है। तो दैट इज कॉल्ड बेटा bode well. Thank you Shivi Kumari बेटा, थैंक यू बच्चों, बहुत अच्छे बेटा, बहुत अच्छा लगता है कि आप सब लोग जुड़ते हैं और बस जब आप सब कॉम्प्लीमेंट्स करते हो तो ऐसा लगता है कि और मेहनत करो, क्योंकि आपको समझ आना भी चाहिए और हमारी पूरी मेहनत है कि समझाएं। द रिस्क ऑफ इन्फेक्शन है ना, infections rising in poll bound state, बेटा बढ़ते जा रहा है ना infection, do not bode well. आप ये मत कहो कि कुछ अच्छा होगा, don't bode well either for service और the fragile recovery in the manufacturing, ठीक है। तो आप उसको अच्छा नहीं कह सकते हैं। एक है बच्चों आपका स्केल्ड डाउन, स्केल माने नापना होता है, आपको बताया था, तो स्केल को डाउन कर दो, नापने को डाउन कर दो, यानी कि टू रिड्यूस और decrease something in size और scope and to claim down something, ठीक है ना। आ जाओ, With this sudden decrease in funding, we will have to scale down the project just five staff members. मतलब बेटा जैसे जैसे हमारे पास फंडिंग कम हुई है तो हमें स्केल डाउन करना होगा, यानी कि कम करना होगा प्रोजेक्ट को to just five staff members. अब हमें बस पांच स्टाफ मेंबर्स को रखने हैं, यानी कि उसको स्केल डाउन करना होगा, कम करना होगा, ठीक। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट है the real GDP growth for the third quarter of the last fiscal has been scaled down to, बेटा कम हो गई थी कितने, 3.3%, ओके, फ्रॉम द 4.1% से। आ जाओ, so that's all about your editorial. आपका एडिटोरियल बच्चे बैक टू द फ्यूचर, आ गया समझ बेटा, बैक टू द फ्यूचर, अब दोबारा फ्यूचर में लौटने का टाइम है। The economy may have emerged from the woods but challenge looms. बेटा देखो, अब जितने बच्चे सीएपीएफ की तैयारी कर रहे हैं ध्यान से देख लो बेटा, पूरा का पूरा जो आपके सामने है ये सीएपीएफ का एसे है। ये कहते हो ना टॉपिक बता दो, बेटा टॉपिक ही तो है।
आपने कहा Indian economy may have emerge from the woods but challenges loom, यानी कि जो इंडियन इकोनॉमी है ना वो बाहर तो आ गई खतरे से, बट चैलेंजेस लूम्स, लेकिन अभी भी बेटा जो चैलेंजेस है ना वो लूम कर रहे हैं, यानी कि वो अभी आपके सिर पे मंडरा रहे हैं। याद रहेगा, सच बताओ अच्छा टॉपिक है, बिल्कुल करंट का टॉपिक है। ऐसे ही टॉपिक्स बेटा सीएपीएफ के एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो मैं आपको कह रहा हूं इन्हें ढंग से पढ़ा करो, क्योंकि इसके अंदर आपको सब कुछ मिलेगा, एवरीथिंग। आपको कंटेंट जो है लिखा हुआ है, मानो rising by 0.4% and GVA by 1%, ये सारे फैक्ट्स हैं बेटा, द हिंदू के फैक्ट्स हैं, इसका मतलब आप इनको गलत प्रूव नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो सारी इंफॉर्मेशन बेटा करेक्ट है। आपको जो वर्ड्स लिखे गए ये खुद 300-400 वर्ड का एक ऐसे है, तो प्लीज इसको अच्छे से पढ़ना और शाम को एक बार बैठ के लिखना भी, लिखना भी जरूर कि हम जो बाहर निकले हैं बेटा इकोनॉमी को लेके, अब हमारा जो इकोनॉमी है वो कितनी संभली है और चैलेंजेस कौन-कौन से हैं जो अभी हमें परेशान करे हुए हैं। So these are the answers and बच्चों thanks for watching the class. Class देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको क्लास कैसी लगी ये जरूर बता दें। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत अच्छे। और जितने बच्चे आज नए जुड़े हैं बेटा चैनल पे, तो वो, आ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें and hit the bell icon so they will get the notifications on time. तो बस कंटिन्यू रहें online benchers के साथ और अपनी स्टडीज को बेटा बेटर करें और अपने अंदर इंप्रूवमेंट डेली देखें। बस सुबह एक घंटा वोकैब के लिए, और ये एक ऐसा सेक्शन जो सबसे ज्यादा परेशान करता था, सबसे पहला समाधान वोकैब का ही होगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।